नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Bank Nifty की। Bank Nifty जिसकी एक्सपायरी है ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर की। दोस्तों, कल जैसा हमने डिस्कस किया था कि मार्केट में एक गैप अप ओपनिंग होने के चांसेस हैं और लगभग उतने ही मार्केट ने उतने पॉइंट्स की गैप अप ओपनिंग दिखाई जो हमने एक्सपेक्ट किया था। एक पाँच सौ रुपये के अराउंड की गैप अप ओपनिंग हमने देखी और उसके बाद से मार्केट में एक छोटी सी एक हमने करेक्शन देखी। वो देखिए, करेक्शन आना ऑब्वियस होता है जब कोई भी मार्केट थोड़ा सा पॉजिटिव होकर खुलेगा या निगेटिव होकर खुलता है, मतलब एक अच्छी खासी गैप अप ओपनिंग या गैप डाउन ओपनिंग, तो चांसेस ये रहते हैं कि मार्केट उस टाइम एक रिएक्शन देने की कोशिश करता है कि एकदम से मार्केट ऊपर ओपन हुआ है तो जो भी प्रॉफिट बुकिंग है वो वहाँ पर चालू हो जाती है, नीचे ओपन होता है वहाँ भी प्रॉफिट बुकिंग चालू होती है। उसमें से उसका सबसे बड़ा रीज़न ये होता है कि जितने traders, maximum number of traders जो होते हैं वो मार्केट के ओपन होते ही अपने प्रॉफिट को बुक करना चाह, चाहते हैं और जिनकी पोजीशन लॉस में चल रही होती है वो थोड़ा सा कंफ्यूज होते हैं कि निकलें या ना निकलें या थोड़ा सा होल्ड करें। तो जब भी कभी मार्केट किसी भी साइड ओपन होता है तो मार्केट वहाँ से इसीलिए रिएक्शन देता है अपना। तो एक, एक छोटी सी करेक्शन हमने बनती हुई देखी मार्केट ने, फिर थोड़ा सा अपने धीरे धीरे अपने आप को स्ट्रेंथन करने की कोशिश करी और आप देख रहे हैं कि फ्लैट टू पॉजिटिव व्यू रहा है मार्केट का, थोड़ा सा पॉजिटिव व्यू रहा है काफ़ी। मतलब देखने वाली ये चीज़ थी कि मार्केट ने अपनी जो स्ट्रेंथ है उसे ख़त्म नहीं होने दिया, कंटिन्यूसली एक अप ट्रेंड जो था वो बना रहा। कहीं भी कोई हमें ऐसा टाइम नहीं लगा कि मार्केट में सेलिंग स्टार्ट हो गई हो और इस तरीके का व्यू पूरे टाइम बना रहा। आइए चलते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि किस तरीके का व्यू अभी हमें नज़र आ रहा है। देखिए, इससे पहले हम देख रहे हैं कि मार्केट थोड़ा सा पॉजिटिव था, एक सेलिंग प्रेशर फेस किया था मार्केट ने, यूएस इलेक्शन का इम्पैक्ट रहा, मार्केट में एक गैप अप ओपनिंग रही हर जगह। सिर्फ मैं इंडियन मार्केट की बात नहीं कर रहा हूँ, जो जितने भी मार्केट हैं ग्लोबल एक्सचेंजेस में हर जगह हमने एक स्ट्रेंथ बनते हुए देखी जिसका असर इंडियन मार्केट पे भी रहा और हर जगह रहा। एक आ, हमने देखा पॉजिटिव नोट पे मार्केट खुला था और ऊपर की साइड में बायर्स जो इसे और ज़्यादा ऊपर की साइड में ले गए। आइए चलते हैं एक घंटे का टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं किस तरीके का व्यू हमें नज़र आ रहा है। ये हम देख रहे हैं एक यहाँ इस पॉइंट पे थोड़ा सा जो सेलिंग प्रेशर था वो थोड़ा स्ट्रांग होने की कोशिश कर रहा था, पर जैसे ही मार्केट ने यहाँ से टर्न लिया, गैप अप ओपनिंग हुई, मार्केट ने अपने आप को स्ट्रांग करना शुरू कर दिया और उसके बाद से आप देख रहे हैं कंटिन्यूसली एक अप ट्रेंड मार्केट में बना हुआ है। बहुत ही स्ट्रांगली मार्केट ने ऊपर के लेवल पे अपने आप को सस्टेन किया हुआ है, कहीं से कहीं तक कोई हमें डाउनसाइड देखने को नहीं मिल रही है। इसका देखिए टेक्निकल चार्ट्स पे साइन तो पहले आने शुरू हो गए थे, अब इसे पॉलिटिकल रीज़न कह लीजिए, न्यूज़ कह लीजिए, फंडामेंटल रीज़न कह लीजिए, कुछ भी कह सकते हैं, पर टेक्निकली मार्केट इस चीज़ के इंडिकेशन बहुत पहले दे चुका था। और ये देखिए यूएस इलेक्शन कब होने, कब नहीं होने, उन सब चीज़ों को मार्केट ऑलरेडी डिस्काउंट या प्रीमियम पे लेके चलता रहता है। एक फोरकास्टिंग होती है मार्केट की भी कि जैसे एक आपको एग्जांपल देता हूँ, मान लेते हैं कि किसी कंपनी में, किसी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में हंड्रेड यूनिट्स किसी प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चर हो रही हैं और ये एक्सपेक्टेशन अगर हमारी है कि हंड्रेड की जगह वन हंड्रेड ट्वेंटी नेक्स्ट क्वार्टर में जनरेट होने लग जाएंगी, तो मार्केट ऑलरेडी उस चीज़ को प्रीमियम पे लेके चलेगा कि प्रोडक्शन अच्छा हो सकता है तो मार्केट तो इस कंपनी के अच्छी ग्रोथ के चांसेस हैं और डिमांड इसी तरीके से क्रिएट होके आएगी। तो वो फोरकास्ट उसका ऑलरेडी 120 के प्राइस से चल रहा है, ठीक है। तीसरी चीज़ होती है, देखिए पहली चीज़ के अभी क्या चल रहा है, दूसरी चीज़ के फोरकास्ट क्या है 120, तीसरी चीज़ के एक्चुअल क्या होता है। एक्चुअल मतलब 125 हो सकता है, 115 हो सकता है। कि एग्जांपल ले लेते हैं, सबसे पहले 125 का, 125 अगर होता है तो उसमें ये रहेगा कि मार्केट जितना फोरकास्ट करके चल रहा था उससे ज़्यादा प्रीमियम पे फिर चलने लग जाएगा। 100 था, 125 हो गया, ठीक है। 25 पॉइंट की एक तेज़ी हमने देखी, <clears throat> 25 पॉइंट की आप यूनिट्स की उसको लेकर पॉइंट्स में आप कन्वर्ट कर लीजिए, ठीक है। दूसरी चीज़ 115, 15 यूनिट्स की एक हमने तेज़ी देखी, उसका इम्पैक्ट क्या मार्केट पे पड़ेगा, मार्केट उसे निगेटिव तरीके से रिएक्ट करेगा। उसका रीज़न ये, फोरकास्टिंग उसकी 120 थी और 115 जब उसका एक्चुअल आउटपुट निकल के आया तो वो 115 था। तो मार्केट यहाँ पर हुआ ये है कि जो यूनिट्स हैं वो और ज़्यादा बनने लग गई हैं, पर इसे मार्केट किस तरीके से रिएक्ट करेगा कि जो फोरकास्ट कर रहे थे मार्केट उसके अगेंस्ट गया है, तो जो उस कंपनी का कोई शेयर होगा या किसी कमोडिटी को लेकर अगर हम बात कर रहे हैं तो वो होगा, तो उसकी वजह से उसका एक निगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा उस पर्टिकुलर शेयर पे या फिर जो भी कोई फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट होगा, कोई डेरिवेटिव होगा, कुछ भी होगा, ठीक है। ये मैं आपको एग्जांपल इस चीज़ के लिए दे रहा हूँ कि तीन चीज़ें होती हैं अभी, करंट सिनेरियो, फोरकास्ट और एक्चुअल जो बाद में होगा, ठीक है। आइए चलते हैं चार घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ हम देखते हैं कि किस तरीके का व्यू हमें नज़र आ रहा है। <clears throat> इस प्राइस को मार्केट ने हाई बना के थोड़े नीचे के लेवल्स हमें दिखाए थे, वहाँ से थोड़ी स्ट्रेंथ बननी शुरू हुई, ऊपर के लेवल पे आया मार्केट। हमने देखा कि कंटिन्यूसली एक हाई लगता जा रहा है, 26,000 के लेवल मार्केट ने ब्रेक कर दिए हैं। और अभी तक जिस तरीके का सिनेरियो बना हुआ है, आप देख रहे हैं कि एक अप ट्रेंड में है मार्केट। <clears throat> प्रॉब्लम कहाँ पर आती है, हम लोग क्योंकि इंट्राडे ट्रेडर्स होते हैं तो ऐसे टाइम पे हम थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। अगर हम थोड़ा सा अपना व्यू बड़ा लेके चलें तो हमें ये पता चलता है कि हम एक पोजिशनल वे में अगर ट्रेड करें तो हमें जो प्रॉफिट है वो काफ़ी अच्छा हो सकता है। हालाँकि उसमें लॉस के भी हमारे लिमिट जो है वो थोड़ी सी बड़ी होनी चाहिए, पर ट्रेंड का ये फ़ायदा होता है वो आपको जो डेली चार्ट में जो नॉइसेज नज़र आती हैं कि आप जहाँ पर कंफ्यूज होने शुरू हो जाते हैं, वो एक पोजिशनल वे में उससे आप बचे रहते हो। तो कहीं ना कहीं इस चीज़ का बेनिफिट आपको पोजिशनल वे में ज़्यादा मिलता है कंपैरेटिवली के इंट्राडे में। इंट्राडे में मार्केट दो तीन दिन अगर रेंज में ट्रेड कर लेता है तो वो आपका दो तीन दिन अगर आपका लॉस लगातार बन जाता है तो वो आपके लिए उस एक पोजिशनल ट्रेड के स्टॉप लॉस से भी ज़्यादा बड़ा लॉस हो जाता है। ये चीज़ देखिए, <clears throat> यहाँ पर आपको एक स्ट्रेटजी मेंटेन करने की ज़रूरत होती है कि आप कौन सी स्ट्रेटजी लेकर मार्केट में एंटर कर रहे हैं, कौन सी स्ट्रेटजी नहीं। आप अगर थोड़ा सा एक कंक्लूजन निकालेंगे ना कि आपके लॉस के कारण क्या रहे हैं, तो आप पाएंगे कि सबसे पहला आपकी स्ट्रेटेजी कुछ नहीं होती। मैं पर्टिकुलरली आपकी बात नहीं कर रहा जो इस वीडियो को देख रहे होंगे, मैं एक जनरल कंसेप्ट की बात कर रहा हूँ। जो एक ट्रेडर होता है, नया ट्रेडर होता है, वो मार्केट में एंटर करता है और उससे आ, कोई स्ट्रेटेजी अगर आप पूछेंगे तो वो शायद नहीं बता पाएगा। वो अपनी एक थ्योरीज बनाने लग जाएगा कि सस्ते में ख़रीदना है, महंगे में बेचना है। मतलब इन दो बातों में शायद वो पूरा मार्केट समझना चाहता है कि सबका यही मोटिव है, सस्ते में ख़रीदना है, महंगे में बेचना है। पर सस्ता कौन सा रेट है, महंगा कौन सा रेट है, और इस चीज़ का आप एनालिसिस कैसे करेंगे। ये यहाँ तक हुई है सिर्फ टेक्निकल बात। उसके बाद बात आती है स्ट्रेटेजी की। आपने सस्ता तो ख़रीदना है, आपने अगर जिस प्राइस पे भी ख़रीद लिया उसे आप सस्ता बनाएंगे कैसे? सस्ता भी तो आपको ही बनाना है। आपने जिस प्राइस पर ख़रीदा है, अगर आपने उससे ऊपर बेच लिया या आप उसे ऊपर बेचने में कामयाब हो गए तो जो जिस प्राइस पर आपने ख़रीदा था वो ऑटोमेटिकली सस्ता हो गया। ठीक है, तो आ, बाद में बात कर लेंगे कभी इस बारे में। तो सस्ता ख़रीदना महंगा बेचना कहना बहुत आसान है, पर जब हम प्रैक्टिकली किसी ट्रेड में इन्वॉल्व होते हैं तो हमें पता लगता है कि ये चीज़ें प्रैक्टिकली करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। थियोरेटिकली तो देखिए, मतलब वाकई में मेरे लिए ये समझाना आसान है कि किस तरीके से करना चाहिए, क्या करना चाहिए। प्रैक्टिकली जब मैं भी स्क्रीन के सामने बैठता हूँ तो मेरे सामने चैलेंजेस काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं कि इस प्राइस पर मुझे ख़रीदना ही चाहिए या कितनी पोजीशन लेनी चाहिए, क्या मेरा फंड बैलेंस है, कितना मेरे पास बैकअप है, और उसके बाद मैं किस स्ट्रेटजी से मार्केट से बाहर निकलूँ, एक साथ निकल जाऊँ, पार्शली निकलूँ, या फिर आ, कुछ किसी स्ट्रेटजी के साथ के एक बार निकल के फिर और दोबारा रीसेल में कर रहा हूँ किसी एक बेटर लेवल पे। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, वो सारी चीज़ें आपकी स्ट्रेटेजी काउंट करती हैं।
ठीक है, आइए थोड़ा सा और आगे चलते हैं डेली चार्ट्स की तरफ। वहाँ हम देखते हैं कि क्या व्यू नज़र आ रहा है हमें। ये देखिए मार्केट में सेलिंग थी, उसके बाद ये बाइंग आनी शुरू हुई। रीसेंट टाइम के हाई पर है मार्केट। थोड़ा सा अगर मैं इसे श्रिंक कर दूं मार्केट को, ये देखिए शार्प करेक्शन पेंडेमिक के टाइम, उसके बाद से मार्केट अभी तक लगभग इस लेवल पे पहुंचा है। ठीक है, इसके ऊपर अभी मार्केट सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है इस पॉइंट के ऊपर। तो अगर थोड़ी सी और जंप आती है मार्केट में तो ये इसका एक सपोर्ट जोन बन जाएगा, इसके ऊपर मार्केट सस्टेन करना शुरू कर देगा। बैंकिंग शेयर लगातार एक तेज़ी दिखा रहे हैं। जहाँ तक मुझे ध्यान है आज शायद एसबीआई ने कमाल किया है। खैर मैंने इतना थोड़ा मैं डिटेल्स में गया नहीं था आज मार्केट की। अब हम बात करते हैं लेवल्स की। देखिए जो करंट प्राइस चल रहा है 26,304, इसमें हमारे लिए पहला कौन सा प्राइस होगा जिसके जिसे हमें नोट करना चाहिए। एक सेकेंड में थोड़ा टाइम फ्रेम कम कर दूं, 15 मिनट्स का कर दिया। दोस्तों अभी की अगर मैं बात करूं आपसे तो करंट मार्केट में S G S S G X Nifty का जो प्राइस है वो 12,200 के आसपास चल रहा है। मतलब हमारा ही निफ्टी की जहाँ क्लोजिंग हुई है उससे मार्जिनली ऊपर है। कोई बहुत ज़्यादा एक गैप अप ओपनिंग होने के चांसेस नहीं लग रहे निफ्टी में। Bank Nifty में थोड़ा सा मार्केट हो सकता है कि ओवर रिएक्ट करे, वहाँ पर अगर 30-40 पॉइंट की तेज़ी रहती है तो हो ये मैं अभी की बात कर रहा हूँ जिस टाइम मैं वीडियो बना रहा हूँ। Bank Nifty में हो सकता है 100-150 पॉइंट की एक तेज़ी के साथ मार्केट खुलने की कोशिश करे या फ्लैट ओपनिंग हो, तो वो देखा जाएगा कि, कि कहाँ ओपनिंग होती है। पर फिलहाल जहाँ भी ओपनिंग रहेगी, हम अगर फ्लैट ओपनिंग है तो ये जो लेवल्स अभी मैं आपके सामने डिस्कस कर रहा हूँ इनकी वही वैल्यू रहेगी जो अभी मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा एक गैप अप ओपनिंग होती है तो इन वैल्यूज़ का की इम्पोर्टेंस जो है वो ख़त्म हो जाती है। क्योंकि अभी जिस तरीके से मार्केट मान लीजिए मान लीजिए कि 25,400 पे चल रहा है और मार्केट अगर खुल जाता है 25,800 पे, मैंने आपको यहाँ का एक स्टॉप लॉस अगर बताया था तो वो स्टॉप लॉस यहाँ ना हो के हो सकता है यहाँ पर हो जाए, क्योंकि गैप अप ओपनिंग हुई थी। तो ये एक थोड़ा सा एक डिफरेंस रहता है जो मैं आपके सामने ज़्यादातर शेयर करता हूँ। उसका रीज़न यही है कि कुछ जो व्यूअर्स हैं वो इसी प्राइस को फिर कंसिडर करके एक माइंडसेट बना लेते हैं कि मैंने ये स्टॉप लॉस बताया है तो मार्केट यहाँ ओपन हो गया तो यहाँ के बाद भी ये स्टॉप लॉस रहेगा। तो इस चीज़ को थोड़ा एक कन्फ्यूजन ना रहे इसलिए मैं ये चीज़ बार बार बताने की कोशिश करता हूँ।
देखिए, पहला प्राइस है कि मार्केट में जिस तरीके का एक ट्रेंड बना हुआ है, मार्केट थोड़ा सा नीचे आने की कोशिश करता है, तो जो पहला प्राइस है मार्केट में एक जो अप ट्रेंड है उसे थोड़ी सी एक ब्रेक लगाने के लिए काफ़ी रहेगा, वो है twenty five thousand nine hundred twenty. ठीक है, लगभग ये प्राइस है। इसे आप इस लो से थोड़ा सा ही नीचे कंसिडर कीजिए, twenty five thousand nine hundred twenty. ये प्राइस अगर ब्रेक हो जाता है तो ही इसमें एक सेलिंग का मोमेंटम बन सकता है, अदरवाइज़ मार्केट में जो स्ट्रेंथ है वो कंटिन्यू रहेगी। इससे अगर ये प्राइस ब्रेक नहीं होता तो जो भी सेलर्स हैं वो बहुत कॉशियसली ट्रेड करें। हर प्राइस को हर प्राइस पे सेल करने से पहले बहुत ज़्यादा सोचें कि वो कहाँ सेल कर रहे हैं और अपना स्टॉप लॉस ज़रूर लगा के रखें। देखिए, जब तक ये प्राइस ब्रेक नहीं होता तब तक मेरे ओपिनियन में मार्केट में सेलिंग का थोड़ा सा स्ट्रांगली एंटर करना वो थोड़ा मुश्किल रहेगा। मार्केट एक रेंज में ट्रेड कर सकता है, एक अपसाइड व्यू बना रह सकता है। जिस तरीके से निफ्टी ने, Bank Nifty ने एक स्ट्रेंथ दिखाई है तो एक नए हाई के तरफ मार्केट जा रहा है। ठीक है, दूसरे प्राइस की बात करते हैं जो अगर ब्रेक हो जाए। ये प्राइस मैं इसलिए डिस्कस करता हूँ कि देखिए, एक्सपेक्टेशन यही है कि मार्केट में जो ट्रेंड है वो अभी और ऊपर जाएगा, पर इन केस हम हंड्रेड परसेंट कभी भी श्योर नहीं होते कि मार्केट में जैसा हम सोच रहे हैं वैसा होगा ही होगा। कंफर्मेशन कोई नहीं दे सकता आपको। मार्केट में एक व्यू हमारा निगेटिव ज़रूर रहना चाहिए, वो आपके लिए, आपके ट्रेड्स के लिए एक हेल्प ही करता है। अदरवाइज़ आप अगर ये सोच के बैठेंगे कि नहीं मार्केट तो ऊपर ही जाएगा, मैं कोई स्टॉप लॉस नहीं लगाऊंगा या फिर मैं सोचूंगा ही नहीं कि मार्केट नीचे भी जा सकता है, तो वो एक ही ट्रेड आपके सारे ट्रेड को ख़त्म करने के लिए काफ़ी होगा। तो इसलिए हमेशा एक परसेंट निगेटिव व्यू अपना ज़रूर रखना चाहिए। ठीक है, दूसरी चीज़ जो दूसरा मैं लेवल बता रहा हूँ आपको वो है यहाँ पर twenty five thousand three hundred twenty. ये प्राइस अगर ब्रेक होता है तो मार्केट कंसोलिडेशन फेज़ में आ जाएगा, या फिर ये समझिए कि जो भी इलेक्शन का जो भी इम्पैक्ट पड़ना था वो हो चुका है। अब मार्केट वापस एक नई दिशा में जाने की कोशिश करेगा। आ, इस प्राइस को अगर ब्रेक कर देता है तो डाउन साइड भी कंफर्म नहीं होगी और अपसाइड भी कंफर्म नहीं होगी, मार्केट एक रेंज में बन जाएगा और फिर वापस वो सोचेगा कि किस साइड उसे जाना है, ऊपर जाना है या नीचे जाना है। तो उसके लिए पच्चीस हज़ार तीन सौ बीस ये प्राइस है जो अगर ब्रेक हो जाता है तो मार्केट एक कंसोलिडेशन का व्यू बना लेगा। नेक्स्ट, <clears throat> जहाँ पर रिवर्सल आ सकता है वो प्राइस काफ़ी नीचे है, मैं थोड़ा श्रिंक कर दूँगा तब थोड़ा बेटर व्यू मिलेगा, वो है यहाँ पर।
24,200। इस प्राइस के नीचे अगर मार्केट आता है या इसे टच कर देता है तो मार्केट में एक रिवर्सल मोड आ जाएगा। इससे पहले मार्केट में रिवर्सल मोड नहीं आएगा, कंटिन्यूसली एक अप ट्रेंड जो है वो कंटिन्यू रहेगा और धीरे धीरे नीचे अगर आता भी है तो वहाँ पर उसे सपोर्ट मिलने के कहीं भी चांसेस रहेंगे और वहाँ से वापस मार्केट टर्न करने की कोशिश करेगा। रिवर्सल एकदम कभी नहीं आता है मार्केट में, एक स्ट्रेट डाउन साइड मिलना बहुत मुश्किल होता है जब तक कि कोई बहुत मेजर न्यूज़ मार्केट में ना मिले। तो दोस्तों ये था मेरा Bank Nifty पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।